नवस्कार दोस्तों आपके अपने यूट्योब चैनल खत्री डेरी फारम पर आपका एक बार फिर से स्वागत है आज की वीडियों दो देसी गोदन विक्री के लुपलब्द करवा रहे हैं मुकेश कुमार विश्णोई सर्जो की खाजवाड विकानेर से है जो उनका में काम है वो गाय बैसे दिलवाने का है आज की वीडियो में ये दो गाय बिक्री के लुपलब्द करवा रहे है पहले नमबर पर आप जो गाय ये देख रहे है राठी शायवाल में क्रोस है साथ में इसके मेल काफ है दो तिन दिन की ब्याई हो चुकी है अभी लगबग जो है 11 से 12 लेटर है इसे में अभी कच्चा दूद मोखेवर अभी तैयार है 15 से पलस जो है दूशमता आपके ब्यात में इसकी रहेगी दूसरी बार ब्याई है देख सकते है लेटी काफी अच्छी है और नीचे से मुठिया थन देखने को मिल रहे काफी अच्छी लेटी है और दूशमता इसकी 15 पलस रहेगी कीमत इसकी मात्रेनों ने जो है 32,000 पे डिमांड की है जो भी बाई लेना चाहता है वो नीचे देगे नमबर पर संपर्क कर सकता है 700 बाव की गोदन है और नीचे से थनों की क्वालिटी भी आप देख सकते हैं साथ में मेल काफ बच्छडे को इसने जनम दिया है सेकंड टाइमर ये गाई इनों ने बताई है कीमत 32,000 पे है जो भी लेना चाहता है नीचे देगे नमबर पर मुके सर से आप संपर्क कर सकते हैं और जो गायों से आप आज की वीडियो जो दो गाये देखेंगे इनसे अलग वेगर आप कोई गाये बैस खरीदना चाहते है तो भी आप इनके पास विजिट कर सकते हैं और आसपासी किसानों गर से जो है आप गाये बैसे खरीद सकते हैं आज की वीडियो में दो देशी गोदन ये बिक्री के लिए उपलब्द करवा रहे है इसमें एक गदरी राठी नशल की गाये आपको देखने को मिलेगी और एक ये बियाई हुई ताजी बियाई गोदन है राठी शाहिवाल में करोस है 702 ग्ये साथ में इसके मेल काफ है दूसरे नुमबर पर आप जो गदरी राठी नशल ये चोलिस्तानी आप नहीं कह सकते हैं अभी तो झो है लग्बग प्योर जो है गदरे राठे लेकिन चोलिस्तानी विसको जो है अब कहने लग गए लोग अभी आठ महीने की ग्या बिन है और पहले ही ब्यात में इस ने जो है तेरह से चोदा लेटर दू दिया है अब दूसरी बार ब्याने वाली है ब्याने में भी लग बग जो है एक महीना कुछ दिन का समय भी बाकी है कीमत इसकी 32 जारपे नोंने डिमांड की है दूसरी बार ब्याने वाली है काफी अच्छी जो है सांसो बावगी देशी गोदन है प्योर गदरी राठी नशल की ये गोदन है जो भी वाई लेना चाहता है वो नीचे देगे नमपर पर संपरक कर सकता अगर इन दोनों गायों से अलगा आप और भी कोई देशी नसल की राठी शायवाल थार पार कर गाय लेना चाहते है तो इनसे आप संपर्क कर सकते हैं हर परकार की गाय और बैस ही आपको जो है दिलवा सकते हैं तो इनके आप पास आप विजिट करें अगर आप आसपास से हैं तो आप इनके फार्म पर विजिट कर सकते हैं और अच्छी तरी के जाच परक्याप गाए खरी सकते हैं, धन्यवाद